गोभी के पराठे तो हम सभी को बहुत पसंद आते हैं तो आज मैं बनाने वाली हूँ बहुत ही सॉफ्ट फूले फूले नरम मुलायम गोभी आलू के पराठे जो आपको बहुत पसंद आएँगे। गोभी के पराठे तो हम हमेशा ही बनाते हैं। आज अलग तरह से हम गोभी आलू के पराठे बनाएँगे जो आप सबको बहुत पसंद आने वाले हैं और ये बहुत ज़्यादा सॉफ्ट बनते हैं और फटते भी नहीं हैं, बहुत ही फूले फूले नरम मुलायम बनते हैं। इन पराठों को आप ब्रेकफास्ट, लंच, डिनर कभी भी बना सकते हैं। लंच बॉक्स में पैक करके भी आप दे सकते हैं। ये बहुत देर तक ऐसे ही सॉफ्ट बने रहते हैं और इनका फ्लेवर इतना अच्छा आता है ना कि आप एक बार ऐसे बनाएँगे ना पराठे तो आपको रोज़ बनाने का मन करेगा। और साथ ही साथ पराठों के लिए हम ये हरे लहसुन की चटनी बनाएँगे जो बहुत टेस्टी लगती है पराठों के साथ में। तो आइए बिना देरी के शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हम चटनी बनाकर तैयार कर लेंगे। तो यहाँ पे मैंने 200 ग्राम हरा लहसुन लिया है। ये मार्केट में बहुत आसानी से मिल जाता है अभी जाड़े के मौसम में। लहसुन को पहले अच्छे से वॉश करके हमें इनका रूट्स कट करके अलग कर लेना है और पत्तों को रफली चॉप कर लेना है। अब जल्दी से पैन में कुछ मसाले भून लेते हैं। तो यहाँ दो टीस्पून साबुत धनिया, दो टीस्पून साबुत सौंफ, एक टीस्पून पीली सरसों, एक चौथाई टीस्पून के करीब मेथी दाना और दो सूखी लाल मिर्च को एक पैन में डालकर लो फ्लेम पर हल्का सा रोस्ट कर लेंगे। बहुत ज़्यादा नहीं करना है, बस हल्का सा रोस्ट करना है ताकि ये जो मसाले हैं हल्के से क्रिस्पी हो जाएँ और इनमें से बढ़िया सी खुशबू आने लग जाए। तो ये देखिए मसाले हमारे हल्के से रोस्ट हो गए हैं। अब हम इनको थोड़ा ठंडा होने देंगे और जो हमने लहसुन को चॉप करके रखा था उसको हम एक ब्लेंडर जार में डालेंगे। इसमें हम ऐड कर देंगे मसाले जो हमने भूनकर ठंडा करके रखा है। साथ ही इसमें ऐड कर देंगे एक हरी मिर्च। मिर्च को अपने टेस्ट के अकॉर्डिंगली कम ज़्यादा किया जा सकता है। एक टेबलस्पून इसमें हम नमक डाल देंगे और सारी चीज़ को कोर्सली ग्राइंड कर लेंगे। तो यहाँ पे मैंने सारी चीज़ों को कोर्सली ग्राइंड कर लिया। ये देखिए लहसुन की हमारी चटनी तैयार हो गई है। अब इसको एक बोल में निकाल लेंगे हम। बहुत ही बढ़िया चटनी तैयार हुई है। अगर ये चटनी ठीक से ग्राइंड ना हो तो आप इसमें थोड़ा सा पानी भी ऐड कर सकते हैं। अब हम इसमें ऐड करेंगे आधा टीस्पून कलौंजी और आधा टीस्पून अजवाइन और साथ ही ऐड कर देंगे एक टीस्पून रेड चिली फ्लेक्स और एक टेबलस्पून इसमें ऐड कर देंगे आमचूर पाउडर। आमचूर पाउडर की जगह यहाँ पे नींबू का रस भी ऐड किया जा सकता है। और लास्ट में ऐड कर देंगे दो टेबलस्पून सरसों का तेल और सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और ये लीजिए हमारी लहसुन की टेस्टी और चटपटी चटनी तैयार हो गई है। आप इस आप इस चटनी को बनाकर फ्रिज में एक वीक तक स्टोर भी कर सकते हैं। तो बहुत ही बढ़िया चटनी तैयार हुई है। तो आइए अब हम अपने पराठे तैयार कर लेते हैं। पराठों के लिए पहले हम आटा लगाकर तैयार कर लेंगे। तो यहाँ पे दो कप गेहूँ का आटा मैंने ले लिया है एक बड़े बर्तन में और इसमें हम ऐड करेंगे दो टेबलस्पून बेसन। इससे पराठों का कलर बहुत बढ़िया आता है और टेस्ट भी इन्हांस हो जाता है। साथ ही आधा टीस्पून नमक डाल देंगे, आधे टीस्पून डालेंगे अजवाइन और तीन टेबलस्पून के लगभग हम डाल देंगे बारीक कटा हुआ हरा लहसुन। हरा लहसुन ऐड करने से पराठों का टेस्ट बहुत बढ़ जाता है। अगर आपके पास हरा लहसुन ना हो तो आप इसको स्किप भी कर सकते हैं, ये टोटली ऑप्शनल है। आप चाहें तो यहाँ पे बारीक कटा हुआ लहसुन हरे लहसुन की जगह ऐड कर सकते हैं। सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे एक बार और अब इसमें थोड़ा थोड़ा पानी ऐड करते हुए इसका एक बढ़िया सा सॉफ्ट सा Dough तैयार करेंगे। मैंने यहाँ पे नॉर्मल पानी लिया है, आप चाहें तो हल्का सा गुनगुना पानी भी ले सकते हैं, कोई फ़र्क नहीं पड़ता है, लेकिन बस हमें Dough पर ध्यान देना है। Dough हमारा सॉफ्ट होना चाहिए। अगर ज़्यादा स्टिफ Dough हम बनाकर तैयार करेंगे तो जब हम पराठे में stuffing भरेंगे तो हमारे जो पराठे हैं वो फटने लग जाएंगे। इसलिए हमें Dough जो बनाना है वो सॉफ्ट और फ्लेक्सिबल Dough तैयार करना है। तो अच्छे से इसको नीड करना बहुत ज़रूरी है। तो तीन से चार मिनट तक अच्छे से इसको नीड करेंगे। ये देखिए सॉफ्ट सा Dough तैयार हो गया है। अब लास्ट में इसमें हमें डालना है एक टेबलस्पून के करीब Oil और Oil को Dough के चारों तरफ अच्छे से फैला देना है। अगर हमें सॉफ्ट paratha बनाना है तो Oil हमें बाद में इसमें ऐड करना होता है। ये देखिए Oil को डालने के बाद एक बार फिर से नीड करेंगे और अब ये हमारा Dough तैयार हो गया है। अब इसको ढककर हम करीब पंद्रह मिनट से आधे घंटे तक छोड़ देंगे ताकि Dough अच्छे से फूल जाए और तैयार हो जाए। और तब तक हम फटाफट से तैयार कर लेते हैं गोभी आलू की stuffing. तो यहाँ पे मैंने एक मीडियम साइज़ की फूल गोभी ले ली है, इसको अच्छे से गर्म पानी में वॉश कर लिया है मैंने। और अब फूल गोभी को ग्रेट कर लेना है। ग्रेट करने से फूल गोभी की stuffing काफ़ी बढ़िया और इवन बनती है, इससे हमारे जो पराठे हैं ये फटते भी नहीं हैं। तो यहाँ पे मैंने फूल गोभी को ग्रेट कर लिया, ये देखिए। और अब हम एक पैन रखेंगे गैस के ऊपर, इसमें हम ऐड करेंगे तीन से चार टेबलस्पून Oil. Oil को गर्म होने देंगे। जब Oil गर्म हो जाए तो इसमें हम ऐड करेंगे एक टीस्पून जीरा। जीरा को थोड़ा सा क्रैकल होने देंगे। साथ ही इसमें ऐड कर देंगे एक पिंच Hing. और अब इसमें हम ऐड कर देंगे एक मीडियम साइज़ का बारीक कटा हुआ प्याज। प्याज को हल्का ट्रांसपेरेंट होने तक भूनेंगे। तो ये देखिए हमारे जो प्याज हैं हल्के से ट्रांसपेरेंट हो गए, कलर भी इनका चेंज हो गया है। अब हम इसमें ऐड करेंगे एक टेबलस्पून ग्रेट किया हुआ अदरक। अदरक को कुछ सेकंड के लिए प्याज के साथ भून लेंगे। अब साथ ही इसमें ऐड करेंगे बारीक कटी हुई हरी मिर्च। तो यहाँ पे एक टेबलस्पून के लगभग बारीक कटी हुई हरी मिर्च ले लिए मैंने। एक टीस्पून डालेंगे Haldi powder, दो टीस्पून के लगभग डाल देंगे धनिया पाउडर, एक टीस्पून डाल देंगे हम जीरा पाउडर और आधा टीस्पून Red chilli powder. अब सारे मसालों को हल्की आंच पर थोड़ा सा भून लेंगे कुछ सेकंड्स के लिए। यहाँ पे चिली पाउडर की मात्रा अपने टेस्ट के अकॉर्डिंगली कम ज़्यादा किया जा सकता है। मसालों को भूनने के बाद अब हम इसमें ऐड कर देंगे ग्रेट की हुई फूल गोभी। तो ये देखिए यहाँ पे मैंने फूल गोभी ऐड कर दी है और अब सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे और फूल गोभी को हमें मीडियम आंच पर भूनना है थोड़ी देर के लिए। सभी चीज़ें जब अच्छे से मिक्स हो जाए तो अब हम इसमें ऐड कर देंगे नमक। नमक डालकर इसको थोड़ी देर के लिए हम पकाएंगे ताकि जो वो फूल गोभी है थोड़ी सी सॉफ्ट हो जाए। और इस तरीके से जब हम पराठे बनाएंगे तो पराठे फटेंगे नहीं, क्योंकि फूल गोभी जो हमारी है वो सॉफ्ट हो जाएगी। अब हम इसको दो से तीन मिनट के लिए ढक देंगे।
ये देखिए दो से तीन मिनट हो चुके हैं। अब हम इसको एक बार चला लेते हैं। तो ये देखिए हमारी जो फूल गोभी है ये थोड़ी सी नरम हो गई है और अच्छे से सारे मसालों की खुशबू इसके अंदर आ गई है। अब हम लास्ट में ऐड कर देंगे इसमें उबले हुए और मैश किए हुए आलू। तो यहाँ पे तीन मीडियम साइज़ के आलू मैंने लिए थे उबले हुए। इसमें हम डाल देंगे एक टीस्पून अमचूर का पाउडर और थोड़ा सा बारीक कटा हुआ हरा धनिया। अब सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अच्छा, आपके पास अगर आमचूर पाउडर ना हो तो यहाँ आप चाट मसाला भी ऐड कर सकते हैं या फिर आप यहाँ पे नींबू का रस भी ऐड कर सकते हैं। तो ये देखिए सारी चीज़ें अच्छे से मिक्स हो चुकी है। अगर यहाँ पे आपको नमक कम लगे, थोड़ा सा नमक टेस्ट करके नमक ऐड कर सकते हैं। और आप देख सकते हैं कितनी बढ़िया सी हमारी ये स्टफिंग तैयार हो गई है। और आप देख सकते हैं ये बिल्कुल भी चिपचिपी सी नहीं है। और गोभी को भूनने से गोभी का जो मॉइस्चर है वो इवापोरेट हो जाता है और इस तरह से स्टफिंग ड्राई बनती है और पराठे को बेलते समय पराठे फटते नहीं और स्टफिंग बाहर भी नहीं आती है। तो हमारी स्टफिंग तैयार हो गई है। अब इसको हम थोड़ा ठंडा होने देते हैं। इधर हमारा आटा भी फूल कर रेडी हो गया है। तो आटे को एक बार फिर से नीड कर लेंगे ताकि ये और थोड़ा सा चिकना हो जाए। ये देखिए एकदम बढ़िया सा सॉफ्ट सा आटा हमारा तैयार है। अब आटे में से हम पोर्शंस अलग करेंगे और इसकी लोइयाँ बनाकर रख लेंगे। तो इतने आटे से आठ से दस पराठे आसानी से बन जाते हैं। तो ये देखिए ऐसे थोड़े से बड़े साइज़ के पोर्शन हम लेंगे क्योंकि जो ये पराठे होते हैं ना, इसके लिए थोड़ा सा बड़ा पोर्शन लेना चाहिए क्योंकि इसमें हम जब स्टफिंग भरें तो हमारे पराठे फटे ना। यहाँ पे नौ लोइयाँ बनाकर मैंने रख ली हैं और ये देखिए हमारी जो स्टफिंग है ये भी ठंडी हो चुकी है। तो आइए पराठे बनाना शुरू करते हैं। तो एक एक करके हम ये लोई लेते जाएंगे और इससे पराठे बनाएंगे। तो ये देखिए लोई को पहले सूखे आटे में डस्ट कर लेंगे इस तरीके से। अब इसको उंगलियों से हल्का सा प्रेस करते हुए कप का शेप दे देंगे। तो ये देखिए इस तरीके से उंगलियों से हल्का सा किनारे पर दबाते हुए मैंने इसको कप का शेप दे दिया है। और अब इसमें हम भरेंगे स्टफिंग। तो यहाँ पे एक से डेढ़ टेबल स्पून स्टफिंग की बीच में रखेंगे और अब इस तरीके से चारों तरफ से हमें आटे से इसको कवर कर देना है। स्टफिंग को इस तरह से हम प्रेस करते जाएंगे और चारों तरफ से आटे से इसको कवर कर देंगे। ये देखिए कैसे मैं आटे को ऊपर की तरफ इकट्ठा करती जा रही हूँ और लास्ट में इसको अच्छे से क्लोज़ कर देंगे ताकि स्टफिंग अच्छे से पैक हो जाए और इस तरह से हम दबा देंगे। और ये देखिए एक पराठे की लोई हमारी तैयार हो गई है। इसी तरीके से सारी लोइयों को हम रेडी कर लेंगे। इस तरीके से जब हम पराठे बनाएंगे तो हमारे पराठे बिल्कुल फटेंगे नहीं और फूले फूले बढ़िया नरम पराठे बनेंगे और जो स्टफिंग है वो पराठे में चारों तरफ इवनली फैलेगी। तो ये देखिए एक लोई मैंने और बनाकर तैयार कर ली है। तो आइए अब हम पराठे रोल कर लेते हैं।
एक आटे के पोर्शन को हल्का सा आटे में डस्ट कर लेंगे और इस तरीके से उंगलियों की मदद से हल्का हल्का सा प्रेस कर देंगे। इससे क्या होगा, जो stuffing है आटे के अंदर वो आटे में चारों तरफ अच्छे से फैल जाएगी। और उसके बाद हम इस तरीके से इसको रोल करेंगे हल्के हाथों से। बिल्कुल ज़्यादा प्रेशर हमें नहीं लगाना है, हल्के हाथों से इसको रोल करना है। बिल्कुल हल्के हाथों से ये देखिए मैंने इसको रोल किया है और बहुत ज़्यादा पतला नहीं करेंगे। ये देखिए, और आप देख सकते हैं paratha हमारा बिल्कुल भी फटा नहीं है कहीं से भी और जो अंदर stuffing है वो चारों तरफ इवनली फैली हुई है। इसी तरीके से सारे पराठे हमें बनाने हैं। तो एक paratha और रोल करके मैं आपको दिखाती हूँ। तो ये देखिए आटा डस्ट करके पहले हल्का सा मैंने फिंगर की मदद से ऐसे इसको प्रेस कर दिया है और अब इसको हम रोल करेंगे। तो आप देख सकते हैं एकदम बढ़िया सा paratha हमारा तैयार हो रहा है और कहीं से भी फट नहीं रहा है ये paratha, आप देख सकते हैं। तो जब हमारा Dough और stuffing बिल्कुल परफेक्ट होंगे ना तो हमारा paratha भी बिल्कुल परफेक्ट बनेगा। तो ये देखिए कितना बढ़िया बना है। तो आइए अब हम पराठे को सेक लेते हैं। तो मैंने एक लोहे का तवा यहाँ लिया है, इसको पहले अच्छे से Oil से ग्रीस कर लेके, तवा हमारा गर्म भी हो गया है, Oil को अच्छे से तवे के ऊपर फैला देंगे। ये देखिए अब हमारा जो तवा है ये तैयार है पराठे सेकने के लिए। तो अब हम एक एक करके पराठे को इस तवे पे सेकेंगे मीडियम फ्लेम पर। ये देखिए paratha एक तरफ से सिक जाए अच्छे से तो इसको पलट देंगे और पराठे के ऊपर हम लगाएंगे घी या बटर। तो यहाँ पे मैं आज बटर लगा रही हूँ पराठे के ऊपर, आप चाहें तो अपने पसंद के अकॉर्डिंगली घी, बटर या Oil कुछ भी लगा सकते हैं। और ये देखिए थोड़ा सा बटर मैं तवे के ऊपर भी लगा दे रही हूँ और इसको अच्छे से सेकेंगे। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे paratha हमारा कैसे फूलता जा रहा है। तो एक एक paratha हमारा ऐसे ही फूल कर तैयार होगा, बहुत ही बढ़िया बनेगा हमारा paratha इस तरीके से अगर हम बनाएंगे तो। तो अलट पलट करके अच्छे से पराठे को सेक लेंगे। ये देखिए कितना बढ़िया बना है। और घर पर बने हुए इन पराठों की बात ही कुछ अलग होती है, ढाबे और रेस्टोरेंट के पराठे भी इनके सामने फेल हो जाएंगे। आप देख सकते हैं कितना बढ़िया paratha बनकर तैयार हो रहा है। और इस तरह से जब हम पराठे बनाएंगे और पराठे जब फूलेंगे ना तो बहुत ही सॉफ्ट और फ्लफ़ी पराठे बनेंगे। और ये देखिए पराठे का कलर भी बहुत बढ़िया आया है, क्योंकि हमने Dough में जो Besan डाला था उसकी वजह से पराठे का कलर बहुत बढ़िया आया है। तो एक paratha हमारा हो गया है तैयार, इसको हम प्लेट में रख देते हैं और इसी तरीके से सारे पराठे को हम सेक कर तैयार करेंगे। और एक भी paratha हमारा फटेगा नहीं, बिल्कुल बढ़िया से ये आलू गोभी के पराठे बनकर तैयार होंगे। तो दोस्तों पराठे तो हम तरह तरह के बनाते हैं, एक बार आलू गोभी का ये paratha ज़रूर बनाकर देखिएगा और आप इसके फ़ैन हो जाने वाले हैं, क्योंकि ये बहुत ज़्यादा टेस्टी लगता है। तो एक बार इसको ज़रूर से ट्राई कीजिएगा और जो भी मैंने टिप्स इसमें दिए हैं ना उसको ज़रूर फॉलो कीजिएगा। तो हमारे ये देखिए कितने बढ़िया सॉफ्ट और फ्लफ़ी आलू गोभी के पराठे बनकर तैयार हुए हैं। ये देखिए, और ये पराठे मुझे तो इतने पसंद है ना कि मुझे इसके साथ किसी चीज़ की ज़रूरत नहीं है, मैं इसको अचार के साथ ऐसे ही खाती हूँ। और आप भी जब इसे बनाएंगे ना तो दो की जगह चार खा लेंगे, ये इतना ज़्यादा टेस्टी लगता है। और इन पराठों को आप कितनी भी देर रख देंगे तो ये ऐसे ही सॉफ्ट बने रहेंगे।
तो आज ये पराठे मैं सर्व कर रही हूँ लहसुन की चटनी जो हमने बनाया था उसके साथ। आप चाहें तो किसी भी अचार, दही, सब्ज़ी के साथ इसको सर्व कर सकते हैं। देखने में जितना डिलीशियस लग रहा है ना, खाने में उससे कहीं ज़्यादा डिलीशियस है। ये देखिए मैं एक paratha आपको फोल्ड करके भी दिखाती हूँ। ये देखिए बिल्कुल भी टूट नहीं रहा है ये paratha, बिल्कुल सॉफ्ट बना है। और ये देखिए बहुत ही सॉफ्ट है और इसको मैं तोड़कर इसके अंदर की स्टफिंग भी आपको दिखाती हूँ। ये देखिए स्टफिंग चारों तरफ इवनली फैली हुई है, ये देखिए। और जो दोनों परतें हैं ना पराठे की, वो दोनों बराबर हैं। ऐसा नहीं है कि एक परत बहुत मोटी है, एक परत बहुत पतली है, दोनों परतें बराबर हैं। तो आई होप दोस्तों आज ये आलू गोभी के पराठे की रेसिपी आपको ज़रूर पसंद आई होगी। तो आप भी ज़रूर से ट्राई कीजिए और अपने एक्सपीरियंस मेरे साथ ज़रूर शेयर कीजिएगा। और ये आलू गोभी का पराठा जब हम इस लहसुन की चटनी के साथ खाएंगे ना तो बस मज़ा ही आ जाएगा। तो मिलते हैं दोस्तों एक ऐसी ही आसान सी रेसिपी के साथ अगले वीडियो में। तब तक के लिए टेक केयर, गुड बाय।